नमस्कार and welcome to my YouTube channel English for all. This is Manish Rai. आज प्रस्तुत है The Story of Poetry. जी बच्चों, बिहार बोर्ड के बिहार बोर्ड के अंतर्गत बारहवीं में पढ़ने वाले बच्चों के लिए The Story of Poetry मतलब कविता की कहानी। जी, The Story of Poetry यानी पोएट्री की कहानी पढ़ेंगे हम लोग। तो आइए बच्चों, आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। बच्चों, लिखा हुआ है कि you have read, आप पढ़ चुके होंगे, you have read many poems in your text books Rainbow part one and two. बच्चों, बिहार बोर्ड में बारहवीं के बच्चों के लिए रेनबो पार्ट वन और पार्ट दो नामक टेक्स्ट बुक पाठ्य पुस्तक पढ़नी होती है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि you have read many poems, आप अपनी पाठ्य पुस्तक जिसका नाम है रेनबो पार्ट एक और पार्ट दो, उसमें बहुत सारी कविताएं you have read, आप पढ़ चुके होंगे। You must have noticed, आपने अवश्य नोटिस किया होगा, गौर किया होगा। You must have noticed, आपने अवश्य गौर किया होगा। Certain common things in them, यानी जो कविताएं आप रेनबो पार्ट एक और पार्ट दो में पढ़ी है ना, उसमें आपने कुछ कॉमन थिंग्स गौर किया होगा, कुछ समान सामान्य सी बातें आपने गौर की होंगी। और वो क्या गौर की होंगी, सुनिए। The meaning of words in a poem, यानी कविताओं में जिन शब्दों का उपयोग किया जाता है ना, the meaning, उनके अर्थ जो होते हैं, is quite different, बिल्कुल बच्चों जुदा होते हैं, क्वाइट डिफरेंट। यानी कविता में जिन शब्दों का हम इस्तेमाल करते हैं ना, उन शब्दों का अर्थ क्वाइट डिफरेंट, बिल्कुल अलग होता है, बिल्कुल जुदा होता है, from what we find in a short story और इन ए ड्रामा। यानी ड्रामा में और शॉर्ट स्टोरी में जब शब्दों का प्रयोग होता है ना, तो उन शब्दों के अर्थ जब वही शब्द कविताओं में प्रयुक्त होते हैं ना, तब उनके शब्द, तब उनके अर्थों से बिल्कुल क्या होता है, अलग होता है। यानी एक ही शब्द अगर शॉर्ट स्टोरी और ड्रामा में है तो उसका अर्थ कुछ और होगा, और वही शब्द अगर पोएट्री में आ गया, पोएम में आ गया, तो उसका अर्थ कुछ और होता है। क्यों, समझिए। Here words are used, यहाँ पे मतलब कविताओं में वर्ड्स आर यूज्ड, शब्दों का प्रयोग किया जाता है, not just for meaning. कविताओं में शब्दों का प्रयोग केवल मीनिंग के लिए, केवल अर्थ के लिए नहीं किया जाता। बच्चों समझिएगा, शॉर्ट स्टोरी और ड्रामा में शब्दों का प्रयोग केवल अर्थ के लिए किया जाता है, लेकिन कविताओं में शब्दों का प्रयोग केवल अर्थ के लिए ही नहीं होता, but also for their sound and images. उनके साउंड के लिए, शब्दों का प्रयोग उनके साउंड के लिए भी और उनके इमेजेस के लिए भी, छवि के लिए, चित्र के लिए भी किया जाता है। जैसे देखिए बच्चों, यहाँ देखिए फास्ट, लास्ट, गॉन, ऑन, तो अंत में राइम किया गया है, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे शब्दों का प्रयोग उनके साउंड के लिए भी हुआ है। और ये इमेजेस, यहाँ पे जो ये डब्ल्यू एच ऑडन की जो पोएट्री है ना, now the leaves are falling fast, यहाँ पे लाइफ और डेथ के बारे में बात की गई है। तो यहाँ पे बच्चों पत्तियाँ जो है ना लाइफ और डेथ के बारे में बता रही हैं, और ये फास्ट, लास्ट, गॉन और ऑन जो है ना, ये अपने साउंड के लिए इनका इस्तेमाल किया गया है। तो यहाँ पे कहा गया है कि वही शब्द अगर शॉर्ट स्टोरी में आए तो वो केवल अपने अर्थ के लिए आता है, लेकिन शब्दों का प्रयोग कविताओं में केवल अर्थ के लिए ही नहीं बल्कि उनके साउंड, ध्वनि के लिए भी होता है और उनकी इमेजेस के लिए भी होता है। लेट्स रिकॉल, आइए स्मरण करें, लेट्स रिकॉल, आइए स्मरण करें the following lines from W H Auden. आइए डब्ल्यू एच ऑडन की कविता now the leaves are falling fast की इन पंक्तियों को रिकॉल करें, मतलब फिर से याद करें। आप पढ़िए बच्चों इन कविताओं को। लिखा यू मस्ट हैव नोटिस्ड, आपने अवश्य नोटिस किया होगा द इमेजेस ऑफ लीव्स। जब ये पंक्तियां आप पढ़ेंगे ना तो आपके दिल में, आपके दिमाग में, आपके मन में, आपके मस्तिष्क में लीव्स, पत्तियों की छवि बनेगी, यानी उनकी तस्वीर बनेगी, उनका चित्र बनेगा, फ्लावर्स का बनेगा, ग्रेप्स का बनेगा, प्रेम्स का बनेगा। ये सब तस्वीरें आपके दिमाग में बनती हैं। तो पोएट्री में शब्दों का प्रयोग केवल अर्थ के लिए नहीं बल्कि आपके दिल और दिमाग पे, आपके मन और मस्तिष्क पे उनकी छवि बनाने के लिए भी किया जाता है। What about arrangement of words in separate lines which rhyme at the end? आप देख रहे हैं ऊपर कविताओं में कि कैसे है ना शब्दों को अरेंज किया गया है, शब्दों को सुव्यवस्थित किया गया है ताकि वे अंत में राइम का काम करें, मतलब एक तुकबंदी बनाएं। डोंट यू थिंक, क्या आपको नहीं लगता, दे टुगेदर, ये एक साथ मिल करके suggest the cyclic process of life and death. बच्चों साइक्लिक का मतलब होता है चक्राकार, चक्रीय मतलब पुनरावृत्त होने वाला। तो ये जो पंक्तियां हैं ना बच्चों, एक साथ मिल करके जो cyclic process of life and death है, जीवन और मौत का जो पुनरावृत्त होने वाला ये चक्रीय नियम है ना, इसको दिखाता है। यह बात आपके समझ में आ रही है ना? तो देखिए बच्चों, यहाँ पे वर्ड्स आया क्या, लीव्स आया, फ्लावर्स आया, ग्रेप्स आया और प्रेम्स आया, और ये बात किसकी कर रहे हैं, लाइफ एंड डेथ की। तो यह प्रमाणित होता है कविताओं में शब्दों का प्रयोग केवल अर्थ के लिए नहीं बल्कि साउंड और इमेजेस के लिए भी होता है, और उनका अर्थ कुछ और होता है, जैसे कि इन पंक्तियों से बच्चों प्रमाणित होता है। आगे लिखा बच्चा, यू मे बी इंटरेस्टेड, यानी आपको इंटरेस्ट हो सकता है, यानी आपकी रुचि हो सकती है in having an idea of the time, यानी उस समय की जानकारी लेने के बारे में आपकी रुचि हो सकती है। When poetry began to be written in England, यानी जब कविताएं, जब कविता इंग्लैंड में लिखी जाने लगी ना, तो किस समय इंग्लैंड में कविता लिखी जाने लगी उस समय के बारे में जानकारी लेने में आपकी रुचि हो सकती है, यहाँ बताया जा रहा है।
Poetry started its journey from the time man used language to express his emotion. बच्चों इमोशन का मतलब होता है भावनाएं। यहाँ पे लिखा है पोएट्री स्टार्टेड इट्स जर्नी, यानी कविता ने, काव्य ने बच्चों अपनी जर्नी, अपनी यात्रा क्या की, शुरू की। फ्रॉम द टाइम, यानी कविता ने, काव्य ने उस समय से अपनी यात्रा प्रारंभ की जिस समय से मैन, इंसान ने अपनी भावनाओं को एक्सप्रेस करने के लिए, व्यक्त करने के लिए भाषा का प्रयोग करना शुरू किया, उसी समय से बच्चों कविता की भी शुरुआत हो गई। It began with the beginning of the history, यानी कविता की जो बच्चों जर्नी है, कविता की जो यात्रा है ना, बिगेन क्या हुई, शुरू हुई, with the beginning of the history, इतिहास के शुरुआत के साथ ही कविता की यात्रा भी क्या हुई, शुरू हुई। Of the English people on the continent, यानी जब बच्चों इस धरती पे जब इंग्लिश पीपल आए ना, लोगों ने जब अंग्रेजी बोलना शुरू किया, जब अंग्रेज जब बच्चों आए ना, तो उनके इतिहास के शुरुआत के साथ ही कविता की इतिहास या कविता की यात्रा भी क्या हो गई, शुरू हो गई। लिखा during the Anglo Norman and Anglo Saxon period. बच्चों आप पढ़े होंगे Story of English के पार्ट वन और पार्ट टू में पढ़े होंगे, है ना, एंग्लो नॉर्मन, एंग्लो सैक्सन सब पढ़े होंगे आप लोग। तो लिखा है कि during the Anglo Norman and Anglo Saxon period, बच्चों एंग्लो सैक्सन और एंग्लो नॉर्मन की अवधि के दौरान English language was in its primitive form. बच्चों प्रिमिटिव फॉर्म का मतलब होता है अविकसित रूप, यानी एंग्लो सैक्सन की अवधि में इंग्लिश लैंग्वेज, अंग्रेजी भाषा जो थी ना, वो बच्चों अविकसित रूप में थी। The old English as it is called, इसीलिए इसको ओल्ड इंग्लिश कहा जाता है। एंग्लो सैक्सन के पीरियड में जो अंग्रेजी भाषा थी ना, वो अपने प्रिमिटिव फॉर्म में थी, अपने अविकसित रूप में थी, इसी कारण हम उसे ओल्ड इंग्लिश का दर्जा देते हैं। And it had many French and German words, और ओल्ड इंग्लिश में बहुत सारे फ्रेंच और जर्मन वर्ड्स का इस्तेमाल किया जाता था। The poets told the stories, और उस समय के जो कवि होते थे ना, यानी ओल्ड इंग्लिश के दौरान जो बच्चों एंग्लो सैक्सन पीरियड था, जिसको हम ओल्ड इंग्लिश कहते हैं, तो उस पीरियड के जो पोएट्स हुआ करते थे, जो कवि हुआ करते थे ना, told the stories of great crusades and sea voyages, यानी उस समय के ओल्ड इंग्लिश पीरियड के जो पोएट्स हुआ करते थे, जो कवि हुआ करते थे ना, टोल्ड द स्टोरीज, कहानियां कहते थे, ऑफ ग्रेट क्रूसेड। बच्चों क्रूसेड का मतलब होता है अनीति और अधर्म के विरुद्ध संघर्ष, यानी अनीति और अधर्म के विरुद्ध जो संघर्ष होते थे ना, उसकी कहानियां अपनी कविताओं के माध्यम से कहते थे। एंड सी वॉयजेस, और जो समुद्री यात्राएं होती थी ना, इन यात्राओं के बारे में उस समय कविताएं लिखी जाती थी। किस समय बच्चों? ओल्ड इंग्लिश पीरियड में।
The tales of King Arthur, tales का मतलब होता है बच्चों कहानी। The tales of King Arthur and his round table were the result of his trend, और उसी ट्रेंड का परिणाम रहा क्या? टेल्स ऑफ किंग आर्थर, राजा आर्थर की कहानी और उनके गोल मेज की कहानी जो थी ना बच्चों, वह उसी ट्रेंड का क्या रहा? परिणाम रहा। ट्रेंड कहने का मतलब हुआ कि ओल्ड इंग्लिश के दौरान एंग्लो सैक्सन पीरियड में जो कवि होते थे ना, वे बच्चों धर्म नीति के लिए लड़े जा रहे संघर्षों के बारे में रचनाएं करते थे, समुद्री यात्राओं के बारे में रचनाएं करते थे, और उन्हीं रचनाओं का उदाहरण है किंग आर्थर और उनके गोलमेज टेबल के बारे में रचना। अब आइए चलते हैं बच्चों मिडिल इंग्लिश में। बच्चों लिखा है कि ड्यूरिंग द मिडिल इंग्लिश, यानी मिडिल इंग्लिश के दौरान, इसकी पीरियड आपको पता है बच्चों, तो during the middle English, middle English के पीरियड के दौरान we notice the emergence of a national language and literature. यानी जब मिडिल इंग्लिश की बारी आती है, जब इसकी पीरियड आती है ना बच्चों, तो इस दौरान वी नोटिस, हम देखते हैं, द इमरजेंस का मतलब होता है आगमन, प्रादुर्भाव of a national language literature, एक राष्ट्रीय भाषा और राष्ट्रीय साहित्य के आगमन को हम लोग देखते हैं कब? मिडिल इंग्लिश के दौरान। Geoffrey Chaucer made great contribution in this regard. और बच्चों जो मिडिल इंग्लिश के दौरान जो अंग्रेजी को ख्याति प्राप्त हुई, जो अंग्रेजी को दर्जा प्राप्त हुआ ना, तो उस दर्जा को प्राप्त करने में ग्रेट कंट्रीब्यूशन, बहुत बड़ा योगदान रहा किसका? जॉफ्री चौसर का। याद रखेंगे जॉफ्री चौसर जो थे ना बच्चों, ये मिडिल इंग्लिश के पोएट थे। किसके बच्चों? मिडिल इंग्लिश के पोएट थे। और मिडिल इंग्लिश में जो emergence of a national language and literature हुआ ना, उसमें इनका कंट्रीब्यूशन, इनकी जो योगदान थी ना, वो बहुत बड़ी थी। In his the Canterbury Tales, इनकी एक रचना है जिसका नाम है Canterbury Tales. He describes the country, इसमें ये बच्चों देहात का वर्णन करते हैं, द पीपल, वहाँ के लोगों का वर्णन करते हैं, एंड their बिलीफ्स, और उनके विश्वासों का वर्णन करते हैं। कौन? जॉफ्री चौसर, जिनकी रचना है द कैंटरबरी टेल्स। इसमें बच्चों ये इंग्लैंड के लोगों, वहाँ के धर्म और विश्वासों की चर्चा अपनी पुस्तक में, अपनी वो कहानी में, अपनी कविताओं में करते हैं। These things still appeal to us, appeal का मतलब पसंद आना या प्रभावित करना। और जिन चीज़ों को कैंटरबरी टेल्स में जॉफ्री चौसर ने डिस्क्राइब किया है, वे सारी चीज़ें स्टिल अपील टू अस, वो आज भी यानी अभी भी हम लोगों को पसंद आती हैं। द पोएम प्रेजेंट्स कैरेक्टर्स, तो यह जो पोएम है जिसका नाम है कैंटरबरी टेल्स, इसमें जो क-, ये जो है ना, ये प्रेजेंट्स यानी प्रस्तुत करती है। कैरेक्टर्स का मतलब होता है चरित्रों को, पात्रों को, या, या पात्रों को क्या करती है, प्रस्तुत करती है। जैसे the wife of the Bath, the noble knight, the esquire, the friar, the prioress and others. ये जो बच्चों जिन कैरेक्टर्स के मैं नाम ले रहा हूँ, ये सब कैंटरबरी टेल्स के हैं और जॉफ्री चौसर ने इनका निर्माण किया है।
ये सारे पात्र स्टील एम्यूजस, एम्यूज का मतलब होता है मनोरंजन करना, है ना। ये जो पात्र हैं आज भी हमें क्या करते हैं, एम्यूज करते हैं, हमें आनंद देते हैं, बिकॉज ऑफ their पेक्युलरिटीज, अपनी पेक्युलरिटीज के कारण, यानी अपनी विशेषताओं के कारण, अपनी अजीब बनावटों के कारण ये पात्र आज भी हमें एम्यूज करते हैं, आज भी हमें मज़ा और आनंद देते हैं। In his poetic works Chaucer didn't use the old English irregular lines and alliteration. बच्चों जो जॉफ्री चौसर थे ना, मिडिल इंग्लिश के जो पोएट थे, ये अपनी रचनाओं में, वर्क्स का मतलब होता है रचना, ये अपनी रचनाओं में ओल्ड इंग्लिश यानी पुरानी अंग्रेजी के जो इरेगुलर लाइंस थी ना, जो इरेगुलर लाइंस थी, जो एलिट्रेशन था ना, अनुप्रास और जो अलंकार था ना, उसका इन्होंने इस्तेमाल नहीं किया। The rim ram roff as he humorously calls it. Humorously का मतलब होता है मजाकिया रूप से। बच्चों ओल्ड इंग्लिश के जो इरेगुलर लाइंस थे, जो एलिट्रेशन थे ना, उसको जॉफ्री चौसर कहते हैं रिम रैम ऑफ, इसका इन्होंने इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया। तो ये परिवर्तन हुए किसमें बच्चों, मिडिल इंग्लिश में। और किसने किया, जॉफ्री चौसर ने किया। क्या किया, तो इसने ओल्ड इंग्लिश के इरेगुलर लाइंस और लिटरेशन का प्रयोग मिडिल इंग्लिश में नहीं किया। Another important poet of the time, यानी मिडिल इंग्लिश के एक और महत्वपूर्ण कवि थे जिनका नाम था बच्चों विलियम लैंगलैंड। क्या नाम था बच्चों, विलियम लैंगलैंड। जॉफ्री चौसर के बाद ये सबसे महत्वपूर्ण कवि हुए किस पीरियड के, मिडिल इंग्लिश पीरियड के। He is the vision of Piers and Plowman, इसकी रचना है जिनका नाम है the vision of Piers and Plowman, consists of a series of dream visions. इसमें बच्चों ड्रीम विजन की एक श्रृंखला है, यानी ड्रीम विजन आगे क्या-क्या होने वाला है, इनका क्या ड्रीम है, इनका क्या टारगेट है, इनका क्या गोल है, इनका क्या लक्ष्य है, उसको केंद्रित करके इनकी लिखी गई रचना है the vision of Piers and Plowman. In this poem, इस कविता में जो विलियम लैंगलैंड है ना, attacks the social evils. Attacks का मतलब प्रहार करते हैं, सोशल इविल्स का मतलब सामाजिक बुराइयां। ये अपनी इस कविता में सामाजिक बुराइयों पर प्रहार करते हैं। एंड अर्जेस मैन, और ये उस समय के लोगों से अर्ज करते हैं, निवेदन करते हैं, लर्न टू लव, कि प्रेम करना सीखो, आपस में प्रेम करो, मिलजुल करके रहो, झगड़े नहीं करो, समाज की सारी बुराइयों को समाज से उखाड़ फेंको। इस प्रकार का सलाह बच्चों विलियम लॉन्गलैंड अपनी रचना the vision of Piers and Plowman के माध्यम से देते हैं। It may be surprising for you to know, यह आपके लिए जानना बड़ा आश्चर्यजनक होगा, यह आपके लिए जानना बड़ा आश्चर्यजनक होगा, that for nearly 200 years after Chaucer, यानी चौसर की कविताओं के 200 वर्ष बाद, there was no great literary work produced in England. England में कोई ग्रेट मतलब बड़ी लिटरेरी वर्क, साहित्यिक रचना नहीं हुई। उसी कारण मिडिल इंग्लिश और बच्चों ये जो मॉडर्न इंग्लिश है ना, उसमें काफ़ी गैप रहा है। तो इसमें कह रहा है कि जानना आपके लिए बड़ा दिलचस्प होगा कि चौसर साहब जो थे ना, तो चौसर साहब मिडिल इंग्लिश के बच्चों पोएट थे।
तो चौसर की रचनाओं के 200 वर्षों तक इंग्लैंड में कोई बड़ी साहित्यिक रचना नहीं हुई, है ना। वन इंपॉर्टेंट एक्सेप्शन, इसके एक महत्वपूर्ण एक्सेप्शन है, अपवाद है सर थॉमस मैलरी। इनकी रचना है ली मॉर्टेड आर्थर। क्या नाम है? ली मॉर्टेड आर्थर। 200 वर्षों के दौरान यही एक रचना हुई थी, इसके अलावा कोई अन्य महत्वपूर्ण रचना नहीं हुई थी। This poem is a collection of stories about King Arthur. तो यह जो बच्चों रचना है ना सर थॉमस, अ, मैलोरी की ली मॉर्टेड आर्थर, इसमें उन्होंने किंग आर्थर की कहानियों का वर्णन किया है, उन्हीं की कहानियों का संग्रह है जिसको किसने लिखा? सर थॉमस मैलोरी ने लिखा बच्चों। अब आइए चलते हैं 15वीं सदी में। ये बड़ा महत्वपूर्ण सदी है अंग्रेजी के लिए बच्चों। लिखा ड्यूरिंग द फिफ्टींथ सेंचुरी, यानी 15वीं सदी के दौरान, 1400 से 1500, 15वीं सदी के दौरान an intellectual movement called Renaissance. बच्चों एक पढ़े लिखे लोगों का आंदोलन हुआ, एक बुद्धि विवेक और ज्ञान का आंदोलन हुआ जिसे रिनेसेंस कहते हैं, जिसे हम पुनर्जागरण कहते हैं। स्वेप्ट यूरोप, इसने पूरे यूरोप को अपने चंगुल में ले लिया। किसने? रिनेसेंस ने, जिसको हम लोग कहते हैं पुनर्जागरण। क्या कहते हैं? पुनर्जागरण। The word renaissance means rebirth. बच्चों ये जो शब्द है ना जिसको रिनेसेंस कहते हैं, इसका मतलब होता है रीबर्थ, यानी फिर से जन्म लेना, पुनः जागरण कहिए इसको, है ना। इसको हम लोग क्या कहते हैं? पुनर्जागरण। और ये कहाँ हुआ? यूरोप में। कहाँ हुआ बच्चों? यूरोप में हुआ। And refers to revival of ancient Greek learning. जो एंशियंट ग्रीक लर्निंग थी ना, जो प्राचीन ग्रीक साहित्य था, जो प्राचीन ग्रीक ज्ञान था ना, जो विवेक, जो बुद्धि थी, जो विवेक था, जो नॉलेज थी ना, उसको फिर से लोगों ने अपनाना क्या किया, शुरू किया। And the spread of learning was aided by the printing press. और इसी दौरान इंग्लैंड में प्रिंटिंग प्रेस भी स्टैब्लिश हो गई, यानी प्रिंटिंग प्रेस की खोज हुई, प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार हुआ, प्रिंटिंग प्रेस को सेटअप भी किया गया। तो बच्चों जब प्रिंटिंग प्रेस को जब इस्टेब्लिश किया गया, सेटअप किया गया, इन्वेंट किया गया ना, तो इसने ऐड किया। ऐड मतलब होता है मदद पहुंचाया, किसमें? द स्प्रेड ऑफ लर्निंग, यानी ज्ञान के फैलाव में प्रिंटिंग प्रेस ने बहुत क्या की, मदद की। पुनर्जागरण तो हुआ था और साथ ही साथ प्रिंटिंग प्रेस भी आ गया, इससे ज्ञान का फैलाव दूर दूर तक हो गया। This made the classics available for the common man, यानी आम लोगों के लिए भी अब जो क्लासिक्स थी ना, जो साहित्यिक जो रचनाएँ थी, अब आम लोगों के लिए भी उपलब्ध हो गई। आम लोग भी अब इसको पढ़ने लगे। पहले वो खास लोगों तक ही सीमित थी, लेकिन प्रिंटिंग प्रेस के आ जाने से रचनाएँ दूर दूर तक फैलने लगी, आम लोगों तक भी फैलने लगी।
This generated a new spirit of inquiry. और बच्चों जब लर्निंग जब का स्प्रेड हुआ, जब ज्ञान का वो प्रभाव हुआ, जब ज्ञान का फैलाव हुआ ना, तो इसने एक स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी, पूछताछ करने की ताकत लोगों के अंदर डाल दी। And overthrew the institution and beliefs of the medieval age. Medieval age का मतलब होता है मध्यकालीन युग, और मध्यकालीन युग के जो बिलीफ्स थे, जो विश्वास थे, जो इंस्टीट्यूशन थे, जो संस्थाएँ थी ना, जो लोगों को आगे बढ़ने में बाधा उत्पन्न कर रही थी, लोगों ने उसको क्या किया, उखाड़ फेंका, क्योंकि लोगों में ज्ञान का प्रवाह होने लगा था। इन इंग्लैंड, इंग्लैंड में the influence of the Renaissance, influence का मतलब होता है बच्चों प्रभाव, यानी इंग्लैंड में रिनेसेंस का इन्फ्लुएंस मतलब पुनर्जागरण का प्रभाव वाज फेल्ट, महसूस किया गया क्लियरली, साफ साफ, ड्यूरिंग द पीरियड, यानी अवधि के दौरान, फ्रॉम द एक्सेशन, एक्सेशन का मतलब होता है गद्दी पे बैठना, ऑफ एलिजाबेथ इन 1558, यानी पंद्रह सौ अट्ठासी अंठावन ईस्वी में जब एलिजाबेथ बच्चों इंग्लैंड की गद्दी पे बैठी ना, उस दौरान इंग्लैंड में रिनेसेंस, रिनेसेंस मतलब पुनर्जागरण का इन्फ्लुएंस प्रभाव साफ साफ देखा गया। To the death of James first in 1625, यानी पंद्रह सौ अंठावन में जब एलिजाबेथ राजा रानी बनी और 1625 में जब जेम्स की मृत्यु हुई ना, इस पीरियड के दौरान इंग्लैंड में बच्चों पुनर्जागरण का प्रभाव साफ साफ देखा गया। अंडर एलिजाबेथ्स रूल्स, यानी महारानी एलिजाबेथ के शासन के दौरान इंग्लैंड एक्सपीरियंस्ड मतलब इंग्लैंड ने महसूस किया इंटरनल पीस, इंग्लैंड ने आंतरिक शांति महसूस किया, एंड इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी, और आर्थिक संपन्नता भी इंग्लैंड में आई। जब बच्चों एलिजाबेथ इंग्लैंड की रानी बनी ना, तो आंतरिक शांति आई, इंग्लैंड के अंदर शांति आई, एंड इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी और आर्थिक संपन्नता भी आई, and emerged as a world power, और इंग्लैंड बच्चों शांति और समृद्धि के बल पे emerged as a world power, एक वैश्विक शक्ति के रूप में इंग्लैंड उभरा। कब? जब महारानी एलिजाबेथ पंद्रह सौ अंठावन ईस्वी में इंग्लैंड की रानी बनी तो इंग्लैंड में शांति आई। शांति जब आती है तो समृद्धि भी आती है, और जब समृद्धि आई तो इंग्लैंड एक वर्ल्ड पावर, वैश्विक शक्ति के रूप में उभरा। The three great poets of the time, और जब बच्चों इंग्लैंड एक वैश्विक शक्ति के रूप में उभरा ना, तो उस समय के जो तीन बड़े पोएट्स हुए, जो तीन सबसे महान कवि हुए थे ना, वे कौन थे सुनिए। क्रिस्टोफर मार्लो, कौन बच्चों? ये मॉडर्न पोएट हैं, Christopher Marlowe, Edmund Spenser and William Shakespeare. बच्चों ये मॉडर्न पोएट्स हैं। तो महारानी के शासनकाल के दौरान तीन बड़े कवि भी हुए, कौन? Christopher Marlowe, Edmund Spenser and William Shakespeare. They practised and perfected several kinds of verse. बच्चों इन तीनों महान कवियों ने प्रैक्टिस्ड एंड परफेक्टेड, यानी अभ्यास किया और संपूर्ण बनाया कई प्रकार के वर्स फॉर्म्स को, जैसे epic romance, pastoral, elegy, sonnet, lyric, satire. इनको यानी इस प्रकार की रचनाओं में इन लोगों ने परफेक्शन हासिल की, इन लोगों ने बच्चों पूर्णता हासिल की। तो इपिक रोमांस समझते ही हैं, पेस्टोरल जो होता है ना वो ग्राम में जीवन पे आधारित होता है, जो एलेजी होती है ना या शोक गीत होता है, सोनेट जो होता है ये चौदह पंक्तियों की कविताएं होती हैं, और सटायर जो होता है ना व्यंग्यात्मक कविता होती है, लिरिक गीत होता है। तो इस प्रकार की रचनाओं में इन लोगों ने महारत हासिल की, इन तीन महान कवियों ने। आगे लिखा है बच्चों कि एडमंड, सॉरी, यहाँ से पढ़े हम, Marlowe was basically a lyric poet. जो मार्लोव थे ना, यह मूलतः बेसिकली मतलब मूलतः लिरिक पोएट थे, यानी ये गीत वाले कवि थे, यानी इनकी जो रचनाएं होती थी ना वो गीत के माध्यम से होती थी। Even his plays like Tamburlaine, जी बच्चों ये जो लिखा हुआ है ना इसको पढ़ते हैं हम लोग टैम्बरलिन। तो even his plays like Tamburlaine the Great, Doctor Faustus and Edward Second reveal his imaginative approach and a quest for ideas. बच्चों मैं यहाँ पे, अ, जो लिरिक पोएट है मार्लो, इनकी तीन रचनाएं आपके सामने रख रहा हूँ। पहला है, इनके तीन नाटक हैं, यह है टैम्बरलिन द ग्रेट, दूसरा डॉक्टर फॉस्टस और तीसरा एडवर्ड सेकंड। ये प्लेज है, ये नाटक है, और किनके नाटक है बच्चों? तो ये नाटक जो है ना मार्लो के हैं। किसके हैं? मार्लो के हैं, आप याद रखिएगा। इन तीनों नाटकों में रिवील his imaginative approach, ये अपने बच्चों, ये अपने कल्पनात्मक, जो काल्पनिक जो इनका अप्रोच है, दृष्टिकोण है ना, इसको ये प्रकट करते हैं। And a quest for ideas, और विचारों की खोज भी ये इसमें दिखाते हैं कि कैसे ये नए नए विचारों को खोजते हैं और अपने इमेजिनेशन को भी दिखाते हैं। इन तीन बच्चों, अ, प्लेज में ये स्पष्ट होता है। अब तो ये तो बात हो गई मार्लो की। अब दूसरे हैं एडमंड स्पेंसर। बच्चों Spenser Shepherd's Calendar is a pastoral poem. और जो दूसरे सबसे महान कवि हुए ना, जिनको हम लोग एक्स, जिनको हम एडमंड स्पेंसर कहते हैं, इनकी एक रचना है जिसका नाम है शेफर्ड्स कैलेंडर। यह क्या है? पेस्टोरल पोएम है। यह ग्राम्य जीवन पे लिखी गई कविता है। याद रखिएगा, Tamburlaine the Great, Doctor Faustus and Edward Second, ये जो है ये बच्चों क्रिस्टोफर मार्लो के प्लेज हैं। और शेफर्ड्स कैलेंडर जो कि एक पेस्टोरल पोएम है ना, यह एडमंड स्पेंसर की रचना है। His best known work the Faerie Queene, बच्चों ये स्पेंसर साहब की बेस्ट नोन, सबसे बेहतर जाने जाने वाली रचना है जिसका नाम है द फायरी क्वीन। क्या नाम है बच्चों? Fiery queen. यह एक रोमांटिक इपीक है, यह एक प्रेम पे आधारित महाकाव्य है, बेस्ड ऑन सिबलरी। बच्चों सिबलरी का मतलब होता है स्त्रियों के प्रति सम्मान व आ, मतलब आदर का भाव प्रकट करने वाली यह रोमांटिक इपिक है जिसका नाम है फायरी क्वीन। यह क्या है? सिवलरी है। यहाँ पे पुरुषों के द्वारा महिलाओं के प्रति श्रद्धा, आदर और भक्ति इत्यादि प्रकट की जाती है। It is also read for its allegorical meaning and design. यह जो बच्चों रोमांटिक इपिक है जिसका नाम है द फायरी क्वीन और इसको लिखा है एडमंड स्पेंसर ने, यह कविता जो है ना ये अपने एलेगोरिकल मीनिंग और डिजाइन के लिए भी पढ़ी जाती है। From this point of view, इस दृष्टिकोण से, from this point of view का मतलब होता है इस दृष्टिकोण से, द पोएम पोर्ट्रेज, यह जो कविता है जिसका नाम है द फायरी क्वीन, यह पोर्ट्रेज करता है, मतलब यह चित्रित करता है the political and religious problem of the age, यानी उस समय के जो पॉलिटिकल, राजनैतिक और रिलीजियस जो धार्मिक प्रॉब्लम्स थी, जो समस्याएँ थी ना, उन समस्याओं को उजागर कर रही है एडमंड स्पेंसर की रचना जिसका नाम है Fiery Queen. Shakespeare was the greatest poet of the age. लेकिन बच्चों अभी तीन कवि, तीन कवि हुए ना, कौन? क्रिस्टोफर मार्लो, एडमंड स्पेंसर और विलियम शेक्सपियर। इनमें सबसे जो महान हुए उनका नाम है William Shakespeare. In his romantic comedy, जिनकी बच्चों जो रोमांटिक कॉमेडीज है, जो प्रेम पे आधारित कॉमेडियां हैं ना, एंड ट्रेजिडीज, और जो इनकी ट्रेजिडीज है, दुखांतिकी है ना, he presents the Renaissance concept of free will. Renaissance का मतलब पुनर्जागरण। पुनर्जागरण का मतलब होता है कि आप अपने आप को जगाइए, अपनी इच्छा को जगाइए, अपनी आत्मा को जगाइए, एक स्वतंत्र व्यक्ति के रूप में सोचिए। तो इनकी जो रचनाएँ हैं ना बच्चों, वह रिनेसेंस का जो कंसेप्ट है फ्री विल है ना, उसी को यह प्रेजेंट करती है, उसी को यह प्रस्तुत करती है। आगे शेक्सपियर का क्या कहना है आप गौर से सुनिएगा, बड़ा मज़ा आएगा इस पंक्ति को पढ़ करके। लिखा है कि ह्यूमन डेस्टिनी इज शेप्ड, यानी ह्यूमन का मतलब मानव, डेस्टिनी मतलब होता है भाग्य, तकदीर, नियति, यानी मनुष्य की जो तकदीर होती है ना, is shaped by human actions themselves, यानी हमारा जो भाग्य होता है, हमारी जो तकदीर होती है ना, यह हमारे कर्तव्यों से आधारित होती है, यानी वो हमारे कर्तव्यों के द्वारा ही हमारे भाग्य का निर्माण होता है। आप जैसा काम करेंगे, आप जैसा कर्तव्य करेंगे, आपके जैसे कर्म होंगे ना, आपका भाग्य भी वैसा ही होगा। तो शेक्सपियर कह रहे हैं कि human destiny is shaped by human actions themselves, यानी मनुष्य का जो भाग्य होता है ना, उसके कर्तव्यों द्वारा निर्धारित होता है। गॉड और फेट डजेंट इन्फ्लुएंस इट, यानी शेक्सपियर कह रहे हैं कि नहीं भगवान, गॉड, और नहीं फेट, नहीं तकदीर, डजेंट इन्फ्लुएंस इट, यानी बच्चों आपकी जो डेस्टिनी है ना, आपकी जो तकदीर, जो आपकी डेस्टिनी है ना, वो आपके एक्शन से, आपके कर्मों से बनती है। भगवान और भाग्य का उस पर कोई प्रभाव नहीं है, यानी आप वही पाते हैं जो आप करते हैं, उसमें भगवान और भाग्य का कोई रोल नहीं होता, यह शेक्सपियर बता रहे हैं। आगे कह रहे हैं कि his traged his tragedies specially Othello, Hamlet, Macbeth and King Lear. ये बच्चों शेक्सपियर की ट्रेजेडी है जिसका नाम है ओथेलो, हैमलेट, मैकबेथ और किंग लियर। याद रखिएगा ये किसकी ट्रेजेडी है? शेक्सपियर की। ये कंटेंट फाइन पोएटिक पैसेज है जिसमें बेहतरीन पोएटिक पैसेजेस हैं, यानी बेहतरीन काव्य बच्चों गद्यांश गद्य है ना इसमें है। ये जो चार शेक्सपियर की ट्रेजेडी है ओथेलो, हैमलेट, मैकबेथ और किंग लियर, इसमें पोएटिक पैसेजेस हैं। Written in blank verse they explore, blank verse के रूप में लिखी गई हैं ये चार बच्चों tragedies. Working of human passion and emotions, इसमें ह्यूमन पैशन और इमोशंस को दिखाया गया है। जो शेक्सपियर की ट्रेजेडी है ओथेलो, हैमलेट, मैकबेथ और किंग लियर है ना, ये बच्चों ब्लैंक वर्स में लिखी गई है और इसमें ह्यूमन पैशन और इमोशंस को दिखाया गया है। Shakespeare has to his credit two narrative poems. बच्चों शेक्सपियर के क्रेडिट में, यानी शेक्सपियर के नाम दो नैरेटिव पोएम्स भी है जी। बच्चों ट्रेजेडीज तो आपने देखा, अब नैरेटिव पोएम्स इनके नाम दो है, एक है वीनस एंड एडोनिस, दूसरा है ल्यूक्रीस। बच्चों दूसरा क्या है? ल्यूक्रीस। ये जो है शेक्सपियर की क्या है बच्चों? नैरेटिव पोएम्स है। And a sequence of 154 of sonnets, और इन्होंने बच्चों एक सौ चौवन सोनेट्स भी लिखी हैं। चौदह पंक्तियों की कविता को सोनेट्स कहते हैं और शेक्सपियर ने बच्चों इन चौदह पंक्तियों वाली एक सौ चौवन कविताओं को लिखा है। अब कविताओं में क्या लिखा है समझिए। These sonnets deal with the tragic failure in love and broken friendship. Shakespeare की जितनी सोनेट्स हैं ना, एक सौ चौवन सोनेट्स हैं, इन सोनेट्स में बच्चों ट्रेजिक फेलर इन लव, प्रेम में दुखद रूप से असफलता को दर्शाया गया है, एंड ब्रोकन फ्रेंडशिप, और टूटी हुई दोस्ती को इन्होंने अपने एक सौ चौवन सोनेट्स चौदह पंक्तियों कविताओं में दर्शाया है। यू आर, यहाँ पे लिखा है कि another important thing is that, Shakespeare के बारे में एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि he developed his own structure and rhyme scheme of a sonnet. कि बच्चों शेक्सपियर ने घिसी पिटी परंपराओं का उपयोग नहीं किया, इन्होंने सोनेट में अपने स्वयं के स्ट्रक्चर का और स्वयं के राइम स्कीम का प्रयोग किया। शेक्सपियर ने एक सौ चौदह सोनेट लिखा है और इन एक सौ चौवन सोनेट्स में बच्चों इन्होंने स्वयं के राइम स्कीम और स्ट्रक्चर का प्रयोग किया है। यही कारण है कि इस इन सोनेट्स को हम शेक्सपियरियन सोनेट्स कहते हैं। यही कारण है कि शेक्सपियर के इन एक सौ चौवन सोनेट्स को हम शेक्सपियरियन सोनेट्स कहते हैं, क्योंकि इसमें घिसी पिटी परंपराओं के इन्होंने उपयोग नहीं किया, इन्होंने स्वयं के स्ट्रक्चर और स्वयं के राइम स्कीम का उपयोग किया। इसी कारण इनकी सोनेट्स को हम शेक्सपियरियन सोनेट्स के नाम से जानते हैं। तो बच्चों ये द story of poetry जो है ना, यह सेक्शन बहुत लंबा है, तो चूंकि यह वीडियो आधे घंटे की हो चुकी है तो आज की वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करूंगा और अगली वीडियो दो तीन दिनों में फिर से मैं अपलोड करूंगा। अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सॉरी चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों से भी शेयर दें, अपने सुझाव भी दें और इस वीडियो को समाप्त करने से पहले मेरे साथ बोलें जय हिंद।